तो आप अपनी Airtel payment bank account को इस्तेमाल करते हो और आप अपनी Airtel payment bank account के अंदर जो Virtual Debit Card मिलता है उसको आप Active या फिर Deactive करना चाहते हो तो वो आप किस तरह से कर सकते हो, उसका पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको एयरटेल thanks app को सबसे पहले डाउनलोड करके लॉगिन करके आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज का, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आपके पास इस तरह से एक पेज आ जाएगा। आपको यहाँ पे सबसे पहले ऊपर की तरफ बैंकिंग बोल के एक ऑप्शन मिल जाएगा, उसके नीचे व्यू डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास Airtel payment bank account की जो पूरा का पूरा इंटरफेस है वो आपके पास कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक करके जैसे आओगे तो आपको ऊपर की तरफ सेविंग अकाउंट बोल के आपकी जो कितना अकाउंट बैलेंस इस टाइम पे करंटली पड़ा हुआ है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपकी अकाउंट की कितना बैलेंस आ जाएगा। आप यहाँ पे से आप यहीं से आप अपनी मनी को ट्रांसफ़र कर सकते हो, Airtel payment bank account के अंदर पैसे को ऐड कर सकते हो, हिस्ट्री चेक कर सकते हो। तो और इसी के नीचे की तरफ आपको एक debit card का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है अपनी debit card को Active या फिर Deactive करने के लिए। जैसे ही क्लिक करोगे पेज थोड़ा सा लोड होगा और आपके पास इस तरह से एक पेज आ जाएगा जहाँ पे आपकी जो Airtel payment bank account की जो एम पिन है उसको आपको यहाँ पे टाइप करने के लिए कहा जाएगा। जैसे ही टाइप कर लोगे तो उसके बाद आपके पास यहाँ पे Airtel payment bank account की जो debit card है वो कुछ इस तरह से शो हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने करेंटली यहाँ पे Deactive करके रखा है, जिसकी वजह से यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है your card currently deactive. लेकिन आप यहाँ पे पहले टाइम पे आओगे तो यहाँ पे Active रहेगा। आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जहाँ पे Active कार्ड लिखा हुआ है वहाँ पे आपको Deactive कार्ड दिखाया जाएगा। आपको Deactive करना चाहते हो तो आप Deactive के ऊपर क्लिक करना, लेकिन अगर आपके अकाउंट के अंदर पहले से Deactive है तो आप यहाँ पे Active कार्ड के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे इस तरह से Active debit card का ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे इनेबल के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे card has been successfully activate बोल के आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। और उसके बाद आपके यहाँ पे पेमेंट बैंक की जो debit card है वो आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। आपकी debit card की पूरा का पूरा डिटेल्स आपके पास यहाँ पे शो हो जाएगा। आप यहाँ से अपने debit card को फिजिकली अपने पास मंगाना चाहते हो तो उसका भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नीचे की तरफ order your physical card now, आप इसके ऊपर क्लिक करके अगर आप इसका फिजिकल कार्ड मंगाना चाहते हो तो आपको यहाँ पे पेमेंट करना पड़ेगा। थ्री फोर्टी नाइन आपको यहाँ पे पेमेंट करना पड़ेगा। उसके बाद आपके घर पे ये जो कार्ड है वो आपके पास डिलीवर हो जाएगा। आप पहले टाइम पे आओगे तो आपके पास इस तरह से आ जाएगा। आप इस कार्ड को अभी Deactive करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ एक मैनेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही मैनेज के ऊपर क्लिक करोगे तो आप यहाँ से कार्ड को Deactive कर सकते हो। अपनी कार्ड से कितना पैसे आप किसी को सेंड करना चाहते हो, उसका लिमिट लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो। आप यहाँ से अपनी कार्ड की जो पिन है उसे आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो जैसे कि मान लीजिए हम लोग यहाँ पे कार्ड को Deactive करना चाहते हैं तो यहाँ पे कार्ड की Deactive कार्ड के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे की तरफ जो डिसेबल बोल के ऑप्शन आ जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आपकी जो कार्ड है वो यहाँ पे Deactive हो जाएगा और आप यहाँ पे देख सकते हो card has been successfully deactive का मैसेज हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी Airtel payment bank account की जो Virtual Debit Card है उसको आप Active या फिर Deactive कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल साबित हुआ होगा।
आप किस तरह से Airtel payment bank account की जो कार्ड है उसे आप एक्टिव या फिर डीएक्टिव कर सकते हो, उसका पूरा प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया है। तो वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिएगा और इसी तरह का टाइम के साथ साथ नए नए वीडियो को आप देखना चाहते हो तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे ही और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।